मिस बॉल हक पाकिसान कुर्केटीम के हेड कोच मुकरर मिस बॉल हक टीम के चीफ सेलेक्टर भी होगे वकार यूरस टीम के बॉलिंग कोच होगे और दो की मया तीन साल होगी पीसीबी का बाकाईरा एलान बैटिंग कोच का फैसला बाद में होगा कि दो जो बड़ी एहम मेरे खाल में जिम्हदारियां हैं चीफ सेलेक्टर और हैड कोच पाकिस्तान टीम का शो की है रहने तो बहुत शुक्रिया उसके लिए मेरी कोशिश यह होगी कि मैं जिस भी रोल में आया हूँ मैं अपनी पूरी इमानदारी और पूरी पूरी ताकत से अपनी पूरी इनरजी के साथ वो रोल प्ले करूँ मिस पॉल हग कहते हैं कौमी क्रिकेट टीम की कोशिंग मेरे लिए एहजास है नई जिम्मेदारिया निभाने के लिए मुकमल तोर पर तैयार होगी ऐसी टीम हो जो अटैकिंग क्रिकेट खेले हेड कोश की प्रेस कांफरेंस पाक फार के तर्जमान मेजर जनरल आसिफ अफूर अब से कुछ दिर में आहम प्रेस कांफरेंस करेंगे सरदों की कशीदा सुरतिहाल और यामेद इफार के तक्रिवाद के हवाले से मीडिया को आगाह करेंगे आएंच चलें शहीद के घर कश्मीर बनेगा पाकिस्तान आईस प्यार ने यामेद इफा का निया प्रोमोट जारी कर दिया करतार पुर रहधारी पर पाथ भारत मुझारात अटारी में होने वाले मुझारात ने पाकिस्तानी वफ्त की कयादत तर्जमान दफ्तर खारजानी की डॉक्टर फैसल का कहना है पाकिस्तान करतार पुर रहधारी खोलने के वादे पर काइम है भारत को जवाबी डोजियर दे दिया, तफसील बताने से इंकार हद्वी मुजाकरात के लिए भारती वफ्द को पाकिस्तान आने की दावर्ट हम खोल देंगे जी पांच सो पचासवी पे नवंबर में जिसना वजिराजम साब ने कहा है एक डोजियर उन्होंने हमारे हुआले किया था पिछली दफ़ा जवाबी डोजियर हम उनके हँआले का रहे हैं वो उसको देख लें पढ़ लें और उसका जवाब अगर चाहेंगे तो फिर वो हमें देए सकते हैं हमने उन्हें इन्वाइट किया है कि आखरी मीटिंग के लिए नेक्स टाइम वो यहां आएगा जन्नत नजीर राद ये कश्मीर में कर्फियों का आज 31 वाद दे मगबुजा बादी में जिन्दगी से सकने लगी घजाई कुलब के बाइस अधाम परेशान मरीज इलाच कराने से कासर पाबंदियों के बावजूद कश्मीरियों का इतजाद जारी से जड़ते भारत की पहार जेल में कैद हुरियत महनमा यासीन मली की तबियत बिगड़ गए बाद काने वाले रिस्तेदारों ने भी तस्दीक कर दी भारत आसाम की मुसलमानों को बेड़ देखल करने से बास रहे कोई मुसलमान चेहरियत से महरूम नहीं रहना चाहिए मुसलमानों को मौलूमात तक मकमर रसाई और कानूनी इंदात फरहम की जाए अक्वाम मतहिता के हाई कमिस्टर ब्राय प्राह गजीन फिलिपीनो ग्रैंटी का भारत पर जोड आज की मेरी इस ब्रेस्ट ब्रीफिंग का बन्यादी मकसद बलके एक ही मकसद आपको मकबूजा कश्मीर में जो हला उससे मतलक और उन हलात की वज़ा से हमारे जो बशमूल लाइन अफ कंट्रोल और मजमूई मुलकी सलामती उस पर क्या सराथ है क्या किया है आगे क्या हो सकता है उसके ओपर मैं आप से बातचीत करूंगा इंचिडेंटली तीन तारिखों कोर कमांडर कर कमांडर कांफरेंस भी होई उसमें भी ये बातचीत होई तो उस उस कोर कमांडर कांफरेंस की जो प्रेस लिज नहीं होई थी तो उसकी बातचीत भी इसका इस्सा होगी थोड़ा सा मैं आज आप से तफसील में बात करूंगा उसके बाद आप से क्वेस्टेंज बिलूँगा किसी भी मुलक के जो हलात होते हैं वो जो ओवराल इन्वार्मेंट होती हैं उसके मताबिक होते हैं और उन इन्वार्मेंट का आपकी मुलकी स्लामती के उपर एक गहरा असर होता है तालुख होता है यू के नाट डी लिंक के आपके मुलक के हलात जो हैं वो ओवराल इन्वार्मेंट से कैसे चल रहे हैं इन्वार्मेंट के फिर दो पहलों हैं एक इन्वार्मेंट आपके रीजिन की है खिते की है और एक इन्वार्मेंट आपकी डिमेस्टिक है मुलक के अंदर की है इस पे बहुत दफ़ा बाचित हो चुकी कि हमारे खिते की क्या अहमियत है हमारी लोकेशन की क्या अहमियत है तो अगर आप देखें तो हमारे खिते के अंदर जो वर्ल्ड पावर्स है उनके इंटरस्ट हैं उनके एकनामिक इंटरस्ट है जो economic contestation है जो geo-strategy contestation है हमारे خطे ने चल रही है और कुछ भी हो जाए जो हमारी geographic location है वो पाकिस्तान को नदर अंदाज करके जिसके जो भी मकासिद हैं वो पूरे नहीं हो सकते हम positively relevant हैं region की environment में और जो world powers हैं उनके interest के हसूल के लिए एक दोह पहले भी मैंने बात की थी कि हम किन इंवार्मेंट में रहते हैं हमारे एस्ट में इंडिया है एक बड़ी अबादी वाला मुलक है जिसके साथ जो इस रीजिन के प्लेयर्ज हैं उसके मौशी मफादात मुंसलिक है वहां पर आजकल जो हिटलर के पेरोकार मुदी है और उनकी जमात है उनकी हकुमत है तो इस सवा अरब की अबादी वाले मुलक के साथ अक्वामे आलम के इंटरस्ट मुंसलिक है एक तो आपने यह चीज़ देन में रखनी है फिर हमारे शमाल में अबरती हुई आलमी कुवत आटामिक पावर भी है चाइना है हमारा टाइम फ्रेंड है बहुत अच्छे और गहरे तालुकात हमारे चाइना के साथ है तो रीजन में जो एकनामिक कंटेस्टेशन है उसमें चाइना का एक कलीदी रोल है वन बेल्ट वन रोड का फ्लैक्शिप प्रॉजेक्ट सीपेक जो है वो इस खिते से और पाकिस्तान के जरीए व पर का है तो उन इक्तलाफात और तनाजियात के बावजूद जो एकनामिक इंटरस्ट हैं वो दुनों के जोईन कर जाते हैं हमरे वेस्ट में अफगानिस्तान है अफगानिस्तान जो है क्वाम आलम के जो इंटरस्ट है उसका बैटल फिल्ड रहा है पिछले चालिस साल से और अफगानिस्तान ने सुवाइट जंग के कुर्बानियों के शिहादतों के कुछ नहीं देखा इन चैलिस साल में और इसका पाकिस्तान पर भी अथर रहा है पाकिस्तान ने अफगानिस्तान में अमल के लिए बहुत भरपूर कोश्शे की और इस वकत जो रीकान प्रॉस के साथ लगे हुए है हमारे जनूब मगरिब में इरान है इरान से भी हमारे भाईयों वाले तालुकात हैं लेकिन मीडल इस्ट के जो इन्वार्मेंट है उसके तनाजर में इरान को इस वकत कुछ मुश्किलाद का सामना है लेकिन इरान का खिते के अमन की तरफ एक बहुत अहम करदार है जिसको नदर अन्दाज नहीं किया जा सकता तो मजबूरी तो पर अगर आप देखें तो हमारा खिता जो है एक गलोबल पावर कंटेस्टेशन का सेंटर है अदम इस तहकाम का शकार है और इस इन्वार्मेंट के अंदर जो हालात मकबूजा कश्मीर में इस हैं वो खिते के ओवराल इस तहकाम अमन और तरक्की के लिए एक बहुत बड़ा खत्रा बन चुका है अब अगर आप हिंदुस्तान पर नदर डालें तो हिंदुस्तान में जैसे मैंने का कि इस वकत इंतहा पसंद सोच जो कियारसेस है और नाजीजम के डियालोजी उनकी ए खूमत है हिंदुस्तान में मजूद बाइस करोड मुसल्मान सिक्ख हिसाई दलत और दूसरी एकलेते हैं जो हैं वो इस वकत इस माइंड सेट के जल्मों सित्म का शकार है यह वही नदरिया है जिसने गांदी को कतल किया बाबरी मस्जिद को शहीद किया कुजरात में मुसल लोगों को ना मजभी अज़ादी है ना माशरती अज़ादी है मकबूदा कश्मीर के तनाजर में मुदी हकूमत जो नहरू का दिया गया नजरिया था कि कश्मीर को आगे लेके कैसे चलने है उससे भी मुमोड चुकी है और सैकुलर हिंदस्तान इस वकत एक ऐसे फैशियस् ने भी पिछले चालीस साल में और खास तोर पर पिछले बीस साल में दैशत गर्दी के नासूर का हम सब ने मिलके बहुत भादरी से मकाबला किया है इस दुरान भी इंडिया ने हमारी तوج्जो दैशत गर्दी के खिलाफ जंग से हटाने के लिए बहुत दफा मशरकी सरहत क की तरफ ले जाने की कोशिश की एसकलेशन की प्रोवोकेशन की और इस चीज़ के बावजूद अलम्दुलिल्ला हम वाहिद मुलक हैं और हम वाहिद अफवाज हैं कि जिनों ने इन तमाम चैलिंजिस का मकाबला किया और इस वकत हमारे मुलक में रिलेटिव पीस है ना सिर के अंदर जो मकबूजा किश्मीर में इंडिया ने एक्शन किया है वो एक ऐसी जंग का बीज बो रहा है कि खिते के कदम इस वकत अमन की तरफ बढ़ रहे हैं और वो एक नई जंग के शुरू करने का बीज बो रहा है आपको याद होगा प्राइम मिनिस्टर ने जब अप तोड जवाब मिला तो इस सिल्से में आपने सुना होगा कि वजिराजम साब ने का है कि आप पाकिस्तान की तरफ से डायलॉग की कोई यक तरफा पेशकश्ट नहीं होगी